मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन को दबाए उसके बाद इस बेल आकन को दबाना ना भूले हेलो फ्रेंड मैं भी पिनपसाद आपका अपना यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करता हूँ अज क्या मेरा टॉपिक है सिंप्लिफिकेशन यानि सरली करन सरली करन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीजिए में बताना चाहता हूँ देखिए यह तो आप जानते होंगे ना आप TIME की यह तो आप क्या आपकर काम करेंगे निगा का का करेंगे तो बढ़का सबसे पहले कोने सबास्स करें इसके बार ब्चन भां का को करेंगे इसके बाद मल्ठिपलिकर स्मな गुना का का काम करेंगे इसके बाद सब्सक्राइक्स अनि घेटा को काम सबसे लस्त करेंगे कि डियर चलते हैं कुए न्opard 3 और अगर X इकल टू माइनस टू माइनस फोर चोटी ब्रैकेट माइनस से फिर मंजली ब्रैकेट फिर बड़ी ब्रैकेट से यहां कॉंपैक्ट है इसी प्रकार यह भी टर्म आप दिख लिजिए इकल टू फोरे दिया हुआ है तो हमें X का भेलू निकालना फ्रेंड इतना सॉ आप दिख लोच को इंगर इसकू किया किजいगा चु की बीच में कौई प्लस या मैनस तो है नहीं इसका मतलब है कि juda केसिंगु मैंद का सिंबल है सो माइनस टू को माइनस ए से मल्टिपलाई किजिएगा तो अब जानते है यह माईनस मैनस किया होता है पलस होता है तो मल् 20A अब बीच में क्या है पलस लीजिए मैं लिखता हूँ पलस अब इसका सलूसन कीजिए माइनस माइनस पलस फोर मल्टिप्लाइए फोर ए और फोर ए को माइनस 2 से माइनस 8A यहीं नाएगा इसके साथ क्या है X है इकल टू फोर ए यहनि इसका सलूसन आया माइनस 20A और यहां से यहां तका सलूसन आया माइनस 8A इसका वेलू क्या होगा माइनस 8A X होगा ना इकल टू फोर ए और माइनस 20A राइस है जाएगा तो पलस 20A हो जाएगा और दोनों के 8 कर दीजेगा तो 24 यह आएगा ए, ए, कैंसिल हो गया so therefore x के विलूग क्या आएगा 24 divided by minus 8 कैंसिल कर दीजे, यानि minus 3, इसका answer होगा यानि option B, है ना असान तरीका, एक जामनिस में इसे ही इस टब का problem को solve कीजेगा इस problem को देखिए इसका value निकालना है, फ्रेंड इसमें आप क्या काम कीजिए, 941 को A मान लेजिए, क्या 941 को A मान लेते हैं, दो ही term है, एक 941 है, दुसरा 149 है, चाहिए numerator हो या denominator, 149 को B मान लेजिए तो अब आप formula देखिए किस formula पर आया है A plus B Q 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 QQ Q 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 सो फ्रेंड यह a2 plus b2 और यह a2 plus b2 cancel हो जाएगा और इसका इंसल क्या आएगा टू यानि ऑप्सन बी और ऐसे सॉल्फ कीजिएगा तो टाइम लग जाएगा राइट है ना यानि सेकेंड़ों में इसका इंसल आप दे सकते हैं कुछ प्रैन के विज़वत आपको नहीं परेग इसको अगर आप मानते है a 50 को । इसको आप बी मान लेते हैं इसको सी मान लेते हैं तो यह कीस फर्मूला पर aq b q plus c q के फर्मूला पर है ना प्लस b plus c का ऐडिशन जो इसक नहीं नहीं आ रहा है अगर जीरो आएगा तो इसका सल्लयसल तो और c का value क्या है minus 20 है है ना और जो रिएगा तो 0 आ रहा है clear so friend जब a plus b plus c equal to 0 हो जाया है तो आप पढ़े होंगे इससे पहले भी मैं एक फर्मुला में बताया हूँ इस case में aq bq plus cq का formula होता है direct 3abc का जब a plus b plus c equal to 0 हो तभी aq plus bq plus cq equal to 3abc होगा अदरवाइज नहीं राइट तो clear है 0 हो रहा है so friend 3 multiply a के प्लेस पर 50 है b के प्लेस पर minus 30 है और c के प्लेस पर minus 20 है multiply कर दिजिए देखिए पहले 0 को बार में बैठाएंगे पहले ऐसे बिना without 0 आप multiply किजिए 3 multiply 5 15 15 multiply 3 45 45 multiply 2 कितना 90 यहां लिख दिजिए 90 और कितना 0 है 1 2 3 0 इस पर 3 0 बैठा दिजिए clear और माइनस का सवाल है तो माइनस माइनस क्या होता है पलस सो इसका sign क्या हो जाएगा पलस सो answer क्या होगा 90,000 यानि 90,000 सो option होगा c clear अब question 4 की और देखिए इसको solve करना है नियम जानते है इसको भी आप प्रैन की कोई जरुदत नहीं पर भरबली आप कर लिजिएगा देखिए कैसे पहले ब्रैक्ट के काम करेंगे किजिए ब्रैक्ट के काम छोटी ब्रैक्ट है न किजिए तो 6-1 फाइव फिर मंजली ब्रैक्ट के काम कीजिए तो 7-5 टू एट माइनस टू शिक्स और 9-6 थ्री से इसका क्या हो जाएगा थ्री यानि ऐसे भी आप मैं आप उस्वाल करके दिखा देरता हूं 8-7-6-1-5 मंजली ब्रैक्ट फिर उसके बाद क्या है ब्रैक्ट छोटी ब्रैक्ट समाप्त हो गया तो 9- आपको इस ब्रैक्ट का काम करेंगे मंजली ब्रैक्ट का काम करेंगे सो 8-2 और बरी ब्रैक्ट इसको क्लोच कर दीजिए सो 9-8-2-6 और 9-6-3-3-d होगा राइट फिर नेस्ट कोशन की ओर क्यों रूट 3.5 प्लस क्यूव रूट ऑप 2.5 ब्रैकट क्लोच फिर ब्रैक्ट स्टा थो गया क्यूव रूट 1.5 मार्स प्यूव रूट 8.75 प्लस क्यूव 2.5 का होल च्वाइड अब इसको solve करना है, अब बताई इसको solve कैसी कीजिएगा, बहुत लंबा चोड़ा problem है, बहुत ही complex देखने में लगदा है, तेकर इसको easy way से solve करना है, बहुत कम time में, देखें क्या मैं इसको करूँगा, यहां पर आप देख रहे होंगे न, दो ही term है, एक 3.5 और दूसरा 2.5 इस दोनों को जब product कीजिएगा, 3.5 और 2.5 को 8.75 आएगा, मैं करके दिखा देता हूं, 3.5 को 35 और 25 को multiply कर दीजिए, चिक है, तो आप करना जानते है, 55 जा 25 carry 2, 35 जा 15 plus 2 17, और 5 जा 10, 3 जा 6 and 7, 8 कर दीजिए, 578, और कितना दसमलब है, 1 and 2 जिसमल है, दो आँके बाद दसमलब, कितना आगा, 8.75, so friend, 8.75 को आप लिख सकते हैं, 3.5 multiply 2.5, यह तो किलियर है, friend, यहाँ पर क्या किजिए, 3.5 को A मान दीजिए, और 2.5 को B मान दीजिए, इसमें 3.5 को A जो मैं मानना हो न, इसको root सहित मानना है, चुकि क्यूब root है पूरा term को मैं मान लेता हूँ A, और इस पूरे term को मैं मान लेता हूँ B, अब चुकि इस पर क्यूब root है, इस पर क्या क्या क्यूब root है, और तो इस पर भी क्या हो जागा, क्यूब root हो जागा, अब दोनों को अलग लग किजिएगा, तो 3.5, अब multiply a cube root of 2.5, इसको लिख सक है न, तो यह हो गया a plus b, एक पूरा term को मैं a माना हूँ, एक पूरा term को b माना हूँ, यह देखिए, इस पूरे term को a माना हूँ में, है न यह, तो a का square, minus, इसका क्या होगा, बताए तो आप ही, यह a है, हम multiply, यह क्या है, b है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, minus a b, plus, इस इसको पूरा term को क्या माने है, b, तो b का square, right, so friend, और यह किसका formula होता है, मैं corner में लिख चुका था, यह formula होता है, a q plus b q का, a का value दिया हूँ, यहां देखिए, 3.5 power 1 by 3, आप जानते हैं न, चुकि 3.5 को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, 3.5 power 1 by 3, लिख सकते हैं न, यानि, a का cube root, इसको हम इस form में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होना, चाहिए अपनों को खिकना, लिख देखिए, 3.5 का cube root, इसका value, अब power क्या है, यह power क्या है, इस पर power 3 है, इस पर power again 3, plus, b को क्या लिख सकते हैं इसको, 2.5 power 1 by 3, लिख सकते हैं न, इसका मतलब यही यह तो b है, इस total क्या है, b है, इसको इस form में लिख दियाओ, उस पर power q, यह 3, यह 3, यह 3, यह 3, तो 3.5, अब पलस 2.5, दोनों केज कर दीजेगा, तो आजागा 6, यानि option c, है ना असान, बस ध्यान में रखना होगा, a q plus b q का formula याद होना चाहिए, और इसका तरीका solve करने क देख लिए, so competition में SSE CGL की question आया हुआ है, examination में, बहुत easy way से इस तरीका से आप इस problem को solve कर सकते हैं, फिर चलते हैं, लास्ट प्रोलेम की और रास question, इस type को problem होता है, देखते होंगे, एक जगा पर कभी 2 रहता है, कभी एक जगा पर 3 देदेगा, कभी एक जगा पर 5 देदे एक साथ लेका कभी मत चलिएगा, टाहम मी लगेगा, तो मैं क्या करता हूँ, पर इसको solve करता हूँ, इसके नीचे कितना है, 1 है, LCM देख में, तो हो जगा 1-A, 1-A को 1 से divide कीजिएगा, तो 1-A ही आएगा, और 1-A को 1 से multiply कीजिएगा, तो 1-A, पलस, और 1-A में, 1-A से divide तो आएगा, यह दोनों cancel, तो इसका value कितना आगया, आया, 1 upon 1-A, यानि इसका value आया, 1 upon 1-A, उपर क्या है, 1 अब total का value निकाल देगे, अब यहां से total का value आप निकाल देगे, तो उपर में है 1, और नीचे में क्या आया, 1-1 by 1-A, उलट जाने के बाद हो जाएगा, यह 1-A, clear, तो इस total का value आगया, 1-A, अब किसको solve करना है, अब हमें A, 1- लिजिए, देखिए कैसे मैं solve कर रहा हूं, 1-, इस total का value कितना आगया, 1-A, 1-A, solve किजिए, 1-1, minus, minus, plus A, cancel कितना आगया, A, यानि अब इसका यहां से यहां तक का value आगया, A, आया न, तो अब लिख दीजिए 1-A, and divide by total का value A, यह cancel, so 1-1, यानि 0, so option क्या होगा, C, तो ध्यान रखिएगा, total को एक साथ लेकर नहीं चलना है, पहले इसको solve कर लिजिए अलग से, फिर इसको उलट दीजिए, जो भी term हैगा, तो इसका value निकल जाएगा, फिर 1 में इसको minus कर दीजिए, कर देने के बाद मे तो फिली लाइक से सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, साथ साथ नोटिफिय के समय कर को प्रेस कीजिए, फिर मिलूगा नए वीडियो के साथ, जाहिंदे